नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर uksssc ने एक लेटेस्ट बड़ी अपडेट दी है और ये अपडेट है Uttarakhand kanishth sahayak और व्यक्तिगत सहायक के जो पद आए थे, जो पोस्ट आए थे उसको लेकर, और इसमें क्या बड़ी बातें कही गई हैं वो देखने वाला है। इसमें कुछ टाइपिंग को लेकर अपडेट है, जो टाइपिंग टेस्ट होगा, और इसके अलावा जो पद हैं उसमें किस विभाग में कितने कितने पद बढ़े हैं, कैटेगरी वाइज कितने बढ़े हैं, और जो बाकी डिटेल्स हैं वो भी देखेंगे। तो ये एक नई अपडेट दी गई है, तो इसको ध्यान से देखिए, इसमें जो जो बातें कही गई है तो एक एक कर हम देखते हैं कि ये अपडेट क्या है, इसमें कौन से पोस्ट बढ़े हैं और इसमें जो टाइपिंग टेस्ट है उसको लेकर क्या नई अपडेट आई है। तो वीडियो में बने रहिए और अगर अभी आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें ताकि सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं ये जो अपडेट है वो क्या है। तो दोस्तों देखिए, ये जो नोटिस दिया गया, ये जो विज्ञापन विज्ञप्ति जारी की गई है, ये शुद्धि पत्र है 28 सितंबर 2020 का। इसमें जो पद कोड है 26 और 25, इसको लेकर यहाँ पर कुछ चेंजेस किए गए हैं। उसी की बात करते हैं यहाँ पर हम कि ये चेंजेस क्या किए गए हैं। तो सबसे पहला चेंज यहाँ पर किया गया है, विज्ञापन संख्या 26 की बात करें तो जो कि जुलाई में जारी किया गया था, 27 जुलाई 2020 को। इसमें एक नया क्रम जोड़ दिया गया 28, जो रिक्तियों का विवरण और क्षैतिज आरक्षण की स्थिति में अंकित तालिका में जो नया क्रम जोड़ा गया है 28, इसके अंतर्गत आशु लिपिक के 4 नए पोस्ट यहाँ पर सम्मिलित किए जाएंगे, जिसमें doctor R S Singh Tolia Uttarakhand प्रशासन अकादमी नैनीताल के अंतर्गत यहाँ पर आशु लिपिक के 4 नए पद सम्मिलित किए जाएंगे। तो ये समझा जाए यहाँ पर कि जो विज्ञापन है, पद संख्या, विज्ञापन संख्या 26, उसमें 4 पद बढ़ चुके हैं। ऑफिशियली इसका नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन ये विज्ञप्ति आ गया तो मान लीजिए शुद्धि पत्र आ चुका है, तो ये मान के चलें कि ये पद बढ़ चुके हैं, जिसमें कि 3 जनरल के बढ़े हैं और एक एससी के लिए है। ये है विज्ञापन संख्या 26 के लिए। इसके बाद बात करें तो अगला है यहाँ पर विज्ञापन संख्या 25, इसमें भी यहाँ पर कुछ क्रम जोड़े गए हैं जोड़े गए हैं। पहला है यहाँ पर जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी Uttarakhand के अंतर्गत kanishth sahayak के 19 पद यहाँ पर पहले थे, इसके स्थान पर जो क्रम संख्या 12 ऐड की गई है उसके स्थान पर अब 18 रह गए हैं। तो ये क्रम संख्या में अब 18 पोस्ट रह गए, 12 जो थी पहले यहाँ पर ये थे 19 और ये अब 18 रह गए। जनरल के 2 बढ़ चुके हैं इसमें, बाकी लगभग सेम है इसमें। एससी का एक कम हुआ है, ओबीसी का भी एक बढ़ चुका है और ईडब्ल्यूएस का एक यहाँ पर बढ़ा हुआ है। तो ये कुल मिला के एक पोस्ट की कमी की गई है इसमें। अगला यहाँ पर पॉइंट टू है, यहाँ पर जिलाधिकारी चमोली के अंतर्गत जो kanishth sahayak हैं उनके लिए यहाँ पर पहले 11 था, अब यहाँ पर 17 हो गया है, यानी कि टोटल यहाँ पर 6 पदों की वृद्धि की गई है। नेक्स्ट हमारा है विज्ञापन का जो विज्ञापन का बिंदु 1 है, इसमें जो क्रम संख्या 44 थी जिलाधिकारी रुद्रप्रयाग के अंतर्गत जो kanishth sahayak उसमें 5 थे पहले, अब ये चेंज करके हो गए हैं 4। तो इसमें ओवरऑल एक पोस्ट की कमी की गई है।
और पॉइंट फोर की बात करें तो नगर पालिका परिषद रुद्रप्रयाग के अंतर्गत संग्रहकर्ता की बात करें तो तीन पोस्ट से पहले अब यहाँ पर दो रह जाएंगे जो कि जनरल कैटेगरी के थे, तो इसमें भी एक पद की कमी की गई है। पॉइंट फाइव की बात करें तो ये है हमारा जो रिकॉर्ड कीपर है, पद कोड एक सौ बासठ सिक्स का पॉइंट फोर, उसमें जो पहले अर्हता दिखाई गई थी शैक्षिक अर्हता, उसमें इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष कोई भी परीक्षा उत्तीर्ण की हो ये मांगे गया था। लेकिन लेकिन अब जो भी इस पोस्ट के लिए आवेदन जिसने भी किया है या जो इसको ध्यान में रखकर जिसने भी आवेदन किया था, उसके लिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट ये है कि आपका भी यहाँ पर कंप्यूटर का जो टाइपिंग टेस्ट है हिंदी टंकण में, ये ध्यान में रखिएगा, हिंदी टंकण में 4000 की डिप्रेशन पर आवर की न्यूनतम गति आवश्यक है, ये पढ़ी जाए यानी कि ये लागू मानी जाए। तो जब भी अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तो ये मत सोचिएगा कि जो रिकॉर्ड कीपर पोस्ट के हैं अगर उसके लिए आप क्वालिफाई करते हैं तो आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट अब लिया जाएगा। इसके अलावा उधम सिंह नगर के अंतर्गत पेशकार पद कोड एक सौ बासठ तीन सौ सैंतालीस पच्चीस दो हज़ार बीस, इसकी बात करें तो इसमें भी पहले था इंटरमीडिएट उसके समकक्ष अर्थ है, अब उसके स्थान पर यहाँ पर भी जो टाइपिंग टेस्ट है हिंदी में उसमें भी फोर थाउजेंड की डिप्रेशन पर आवर कंफर्म कर दिया गया है यहाँ पर। तो ये ध्यान में रखिएगा जो भी ये पोस्टें हैं, कुल मिला के यहाँ पर लगभग लगभग सभी पोस्टों के लिए जो टाइपिंग टेस्ट है की डिप्रेशन फोर थाउजेंड के साथ हिंदी में वो यहाँ पर कंपलसरी कर दिया गया। इसके अलावा जो क्षैतिज आरक्षण की स्थिति में अंक तालिका है उसमें क्रम संख्या उनपचास जोड़ी गई है, जिसमें डॉक्टर रघुनंदन सिंह टोलिया Uttarakhand प्रशासन अकादमी नैनीताल के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक टंक के दो जनरल यानी कि जनरल दो पद सम्मिलित किए गए हैं अलग से, जो कि क्रम संख्या उनपचास है, इसमें जोड़ी गई है। इन पदों हेतु शैक्षिक अर्हता माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर द्वारा उत्तर प्रदेश द्वारा इंटरमीडिएट या राज्यपाल द्वारा उसके समकक्ष घोषित कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण की हो। आ, इसके अलावा यहाँ पर हिंदी टंकण में न्यूनतम 4000 की डिप्रेशन की गति, वेतनमान लेवल थ्री तथा आयु सीमा 18 वर्ष से 42 वर्ष होगी। ये विज्ञाप ये पद विज्ञापन में बढ़ाए गए समझे जाएं। तो हालांकि ऑफिशियली ये विज्ञापन नहीं जारी किया गया बढ़े हुए पदों के साथ, लेकिन यहाँ पर कहा गया है चूँकि शुद्धि पत्र जारी किया गया है uksssc के द्वारा, तो ये पोस्ट यहाँ पर बढ़े हुए माने जाएंगे। इसके अलावा जो बाकी की डिटेल्स हैं, बाकी का जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर सेम रहेंगी। दोस्तों ये थी पूरी अपडेट यहाँ पर विज्ञापन संख्या 26 के लिए कुछ कुल चार पोस्ट बढ़ाए गए हैं और विज्ञापन संख्या 25 में जो यहाँ पर पहले था उसमें कुछ पदों में एक एक पोस्ट कम किए गए हैं और कुछ में बढ़ाए गए हैं। तो कुल मिला के ओवरऑल जो 26 है उसमें बढ़ाए गए हैं और जो 25 है उसमें भी ओवरऑल देखा जाए तो एक दो पोस्ट यहाँ पर एक्स्ट्रा बढ़े हुए हैं। तो यह पूरा डिटेल विज्ञप्ति शुद्धि पत्र का। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो रिकॉर्ड कीपर है और इसी तरह का एक और पोस्ट हमने देखा जो भी था वो उसमें आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 4000 की डिप्रेशन पर आवर 4000 की डिप्रेशन पर आवर हिंदी में उसको अनिवार्य कर दिया गया है सभी के लिए। तो ये ध्यान में रखिएगा। अब अगर आप इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो जैसे ही इसकी कोई अपडेट आए तो इसके लिए कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट हिंदी में उसकी भी तैयारी थोड़ी थोड़ी करते रहें तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये थी पूरी डिटेल और इसी तरह के सभी डिटेल्स प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन और वो अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।